हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो आपका एनटीपीसी का एग्जाम होने वाला है CBT-2 वाला, उसके लिए हम कैसे तैयारी करें। क्योंकि दोस्तों पता होगा इसका एग्जाम आपका पहले 15 से लेकर 19 फरवरी बीच में होने वाला था, तो इसके एग्जाम को आपका पोस्टपोन कर दिया गया है। अब देखिए दोस्तों, जो आपका एग्जाम है ये मांग चलिए कि आपका एग्जाम जो है अप्रैल से पहले नहीं होगा, ठीक है। ये दोस्तों आपका 100% कन्फर्म है कि जो आपका एग्जाम है वो आपका अप्रैल से पहले नहीं होगा। बाद में पता नहीं चला अप्रैल मई जून कभी भी हो, लेकिन अप्रैल से पहले नहीं होगा, इतना कन्फर्म है। तो उसके बाद बात करने वाले हैं कि कैसे आप तैयारी करें, क्योंकि दोस्तों अगर देखा जाए तो मोटा मोटा 2 महीने कम से कम आपके पास हैं, एक फरवरी फेब और एक आपका मार्च, यानी लगभग आपके पास 60 दिन है जहां पर तुम अच्छे से आप तैयारी कर सकते हो। तो उसी के बारे में बात करने वाले हैं, कौन सी बुक पढ़नी है, किस किस टॉपिक फोकस करना है और किस तरह से आपको तैयारी करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहले तो बात करते हैं, आपको पता होगा सिलेबस क्या होता है आपका। दोस्तों यहाँ पर गणित, रीजनिंग, सामान्य ज्ञान, तीन चीज़ पूछी जाती हैं आपके मेंस एग्जाम में, जहाँ पर गणित और रीजनिंग से पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पैंतीस पैंतीस मार्क्स के, यानी एक क्वेश्चन आपका 1 मार्क्स का होता है। और सामान्य ज्ञान में आपके 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 50 मार्क्स के, टोटल आपके 120 क्वेश्चन होंगे 120 मार्क्स के। और दोस्तों साथ ही आपकी 1/3 होती है नेगेटिव मार्किंग, यानी कि अगर आपने 3 क्वेश्चन गलत कर दिए तो एक जो सही क्वेश्चन है वो आपका काट लिया जाएगा और 90 मिनट का आपको समय मिलेगा। तो यानी दोस्तों समय आपका कम है। तो इस तरह से दोस्तों जो आपको मैथ और रीजनिंग पढ़ना है आपको शॉर्ट ट्रिक के साथ पढ़ना है, शॉर्ट ट्रिक के साथ। अगर दोस्तों आप बेसिक से पढ़ना स्टार्ट करोगे तो दोस्तों पेपर में कम से कम आप 20-30 क्वेश्चन आप कम से कम छोड़ के आओगे, ठीक है, क्योंकि पूरा पेपर आप समय से नहीं कर पाओगे। अब दोस्तों पहले हम बात करते हैं आपका मैथ की। तो देखिए दोस्तों लास्ट टाइम जो आपका number system, decimal fraction, HCF LCM, simplification, अगर इन चारों को मिला दिया तो 7 से 8 क्वेश्चन आपके आसपास में पूछे गए थे जब दोस्तों आपका 2017 में एग्जाम हुआ था एनटीपीसी का CBT-2 उस समय। तो इस तरह से आपको तैयारी करनी है। फिर दोस्तों आगे बात करते हैं हम, आगे आपका परसेंटेज यहाँ पे 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, प्रॉफिट लॉस 3 से 4 क्वेश्चन, SICI 2 से 3 क्वेश्चन, यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चन आए थे आपके, partnership, mixture irrigation, average age, यहाँ से दोस्तों 2 से 3 क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। अब देखिए दोस्तों अब, अब आपको सारा कुछ पढ़ना पड़ेगा क्योंकि टाइम आपको मिल गया है, ठीक है। फिर दोस्तों आपका आता है रेशियो एंड प्रोपोर्शन, फिर time and work, pipe and cistern, TSD, boat and stream, mensuration, ठीक है। स्टेटिक्स हो गया आपका, डीआई हो गया, एल्जेब्रा हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया। ये सारे चैप्टर दोस्तों पढ़ने हैं, यानी कि आपको लगभग 22 चैप्टर आपको पढ़ने हैं। अब देखिए दोस्तों बात करते हैं कहाँ से आपको तैयारी करनी है। अगर दोस्तों इन चारों चैप्टर की बात की जाए और साथ ही इन चैप्टर की बात की जाए, ठीक है, और आपके दोस्तों ये वाले चैप्टर हो गए, तो दोस्तों ये सारे चैप्टर पढ़ने हैं आपको, ये सारे चैप्टर और साथ में आपको डीआई, ठीक है, ये सारे चैप्टर दोस्तों पढ़ने हैं आपको, यानी कि 19 चैप्टर।
मार्केट में दोस्तों ये बुक आती है एस डी यादव की, उस बुक से आप पढ़ सकते हो। और वैसे दोस्तों इसमें से लगभग आपका फिफ्टी सिक्सटी परसेंट कोर्स जो हमने अपने यूट्यूब चैनल पर शॉर्ट से कवर करा दिया आपका, तो वहाँ पर भी चाहो तो आप हमारी वीडियो देख सकते हो, ठीक है। अगर हमारे वीडियो देखना नहीं चाहते हो तो दोस्तों आप एस डी यादव बुक से इनको पढ़ सकते हो। अब देखिए दोस्तों आपको तीन चीज़ बची है यहाँ पे, स्टेटिस्टिक्स बचा हुआ है, एलजेब्रा और साथ में ट्रिग्नोमेट्री। ये आपको कहाँ से पढ़ना है? तो देखिए दोस्तों स्टेटिस्टिक्स के लिए मैंने तीन वीडियो बना दी ऑलरेडी, ठीक है, यानी कि उन तीन वीडियो से बाहर पैटर्न से आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा। तो अगर आपने उन तीन वीडियो को अच्छे देख लिया तो आपका पूरा चैप्टर जो आपका कंप्लीट हो जाएगा स्टेटिस्टिक्स वाला, सांख्यिकी वाला, जहाँ पर कि दो से तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसके लिए कोई भी ऐसी परफेक्ट बुक नहीं है आपकी जहाँ से आप पढ़ सकते हो, और चाहो दोस्तों इसके लिए आप एन सी ई आर टी पढ़ सकते हो, ठीक है, मैथ की एन सी ई आर टी पढ़ सकते हो, स्टेटिस्टिक्स की, ठीक है। और फिर दोस्तों आपका आता है एलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री। ये दोस्तों दोनों चैप्टर जो आपका एस डी यादव में आपका अच्छे से नहीं दे रखे हैं, तो इनके लिए दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर लगभग मांग चलो आपका एलजेब्रा ट्रिग्नोमेट्री की लगभग दस से बारह वीडियो आपको मिल जाएंगी, उनको जाकर आप देख सकते हो। फिर दोस्तों अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए लास्ट ईयर उनसे आप प्रैक्टिस कर सकते हो। साथ दोस्तों इतना करने के बाद आपको एक काम और करना है, जो भी दोस्तों आपके सी बी टी वन के पेपर हुए हैं, जो कि आपके अट्ठाईस दिसंबर से लेके आपका इकतीस जुलाई तक दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है, जितने भी आपके पेपर हुए टोटल दोस्तों आपका एक सौ पच्चीस मीटिंग में पेपर हुए थे शिफ्टों में, उन सभी पेपरों का दोस्तों आपका सॉल्यूशन करना है कि यानी जो भी क्वेश्चन आपके मैथ, मैथ के पूछे गए हैं वो आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। अगर आप जाओगे मार्केट में तो बहुत सारी आपको राइटर की बुक मिल जाएंगी, जो आपकी इच्छा हो उसको आप देख के खरीद सकते हो, ठीक है। इतना आपको काम करना है। तो दोस्तों ये तो बात होगी आपके मैथ की। फिर दोस्तों आपका आता है रीजनिंग। तो यहाँ पर देखिए, देखिए दोस्तों आपको number series, coding decoding, analogy, classification, blurration, ये दोस्तों ये क्वेश्चन बताए गए जो आपके लास्ट ईयर पूछे गए थे, ठीक है। फिर दोस्तों आपका direction, mathematical operation, sitting arrangement, puzzle हो गए, लॉजिकल रीजनिंग आपका हो गया। फिर दोस्तों आपका data sufficiency, word arrangement, alphabet ranking, ठीक है। और दोस्तों फिर आपका क्लॉक, कैलेंडर, डाइस, यहाँ से एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो टोटल दोस्तों आपके सत्रह चैप्टर हैं। अब देखिए ये दोस्तों आपको कहाँ से पढ़ना है, क्योंकि दोस्तों इसमें आपकी नॉन वर्बल रीजनिंग नहीं पूछी जाती है। क्यों नहीं पूछी जाती है? क्योंकि दोस्तों पता होगा पेपर आपका ऑनलाइन होता है तो उसमें आपको जो आपके फिगर वर्क होती हैं सही से दिखती नहीं है स्क्रीन पर, इस वजह से दोस्तों आपके नॉन वर्बल रीजनिंग क्वेश्चन आपके नहीं बनते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों बनती है वर्बल और साथ में आपका लॉजिकल रीजनिंग। वैसे दोस्तों अगर आपके पास कोई और बुक हो तो आप उससे पढ़ सकते हो। अगर देखिए आपके पास रीजनिंग की अभी तक कोई बुक नहीं है तो दोस्तों मैं आपसे बोलूँगा एक अरेंज की बुक आती है आपकी मास्टर रीजनिंग, ये आपके हिंदी में भी आती है, इंग्लिश में भी आती है। इस बुक को दोस्तों आप पढ़ सकते हो, ठीक है, अगर आपके पास नहीं है तो। अगर दोस्तों आपका बुक है जैसे आपके लूसेंट है आपके पास, ठीक है, लूसेंट पढ़ सकते हो, आर एस अग्रवाल पढ़ सकते हो, और के पी सिंह है उसको भी पढ़ सकते हो आप, और या कोई और बुक हो उसको भी आप पढ़ सकते हो अगर ये आपकी इच्छा है, ठीक है। जिस चीज़ को आप पढ़ने का मन करे उस बुक को आप पढ़ सकते हो अच्छे से, ठीक है। इतना काम करना है आपको रीजनिंग के लिए। और साथ ही दोस्तों जो भी आपके सी बी टी वन के पेपर हुए हैं वो सारे आपको सॉल्व करने करने हैं अच्छी तरह से, ठीक है। जो भी आपका एक सौ पचास शिफ्ट में हुए थे, एक सौ पच्चीस शिफ्टों में, वो सारे आपको सॉल्व करने हैं। ये बात हो गई रीजनिंग की। अब दोस्तों बात करते हैं आपका जी के जी एस की। तो देखिए यहाँ पर देखिए करंट अफेयर यहाँ से आपका तेरह से चौदह क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं। स्टडी जी के से सात आठ, सात से आठ क्वेश्चन, फिजिक्स से चार से पाँच क्वेश्चन, केमिस्ट्री तीन से चार क्वेश्चन, बायोलॉजी तीन से चार क्वेश्चन और साइंस टेक दो से तीन क्वेश्चन। फिर दोस्तों आपका आता है कंप्यूटर, जहाँ पर कि आपका तीन से चार क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं। हिस्ट्री से चार से पाँच क्वेश्चन, ज्योग्राफी से चार से पाँच क्वेश्चन, पॉलिटी से चार से पाँच क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स से एक से दो क्वेश्चन और साथ में एनवायरनमेंट से एक से दो क्वेश्चन। ये दोस्तों इतनी चीज़ें आपके जीएस में पूछी जाएंगी। अब देखिए इसके लिए कौन सी बुक पढ़ें। पहले दोस्तों बात करते हैं हम करंट अफेयर के लिए। तो दोस्तों पहले बच्चों का सवाल आता है कि करंट अफेयर कब से कब तक तैयार करें। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेके जब भी आपका एग्जाम होता है, अप्रैल में हो मई में हो, एग्जाम से पंद्रह से बीस दिन पहले तक का, पहले तक का आपको करंट अफेयर तैयार करना है। अब देख कहाँ से पढ़ें। तो दोस्तों एक मैगजीन आपकी देखिए पूरा साल का करंट अफेयर आ चुका है आपका दो हज़ार इक्कीस का। इसमें जो आपकी मैगजीन पढ़ने की इच्छा हो उससे आप पढ़ सकते हो, लेकिन दोस्तों मैं आपसे बोलूँगा आप एडुटेरिया को पढ़ सकते हो मैगजीन, ठीक है, थ्योरी वाइज आती है और साथ में लास्ट में आपके कुछ कुछ आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रखे हैं उनको भी आप लगा सकते हो, ठीक है। एक बुक दोस्तों आपकी हो गई। और दोस्तों दूसरी बुक पढ़नी है आपको ई डिस्ट्रिक्ट की आती है मैगजीन, ये भी पूरे आपके बारह महीने की आती है, ठीक है। इसमें आपके एम सी क्यू होते हैं, इसको भी लेना है साथ में आपको, पहले इसको पढ़ना है फिर आपको इसको पढ़ना है, ठीक है। ये दोनों आपको पढ़ने हैं करंट अफेयर, क्योंकि यहाँ पर तेरह चौदह क्वेश्चन कम से कम आपके करंट अफेयर से पूछे जाएंगे। फिर दोस्तों आपको जो static GK, physics, chemistry, biology, science tech, ये सब चीज़ें आपकी हो गई। और यहाँ पर दोस्तों आपका history, geography, polity, economy, environment, इन सब के लिए दोस्तों पढ़ना आपको लूसेंट जीके, ठीक है। जो दोस्तों आपका दो हज़ार इक्कीस का एडिशन उसको पढ़ना है। अगर दोस्तों दो हज़ार बीस का आपके पास है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर दोस्तों आपका चार पाँच साल पुराना है तो आप नया एडिशन ले सकते हो मार्केट से, ठीक है। इसको पढ़ना है। इसमें लगभग दोस्तों आपके तीन सौ चौवन पेज हैं आपके, और ये बुक मार्केट में आपको लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास आपको मिल जाएगी, ठीक है। इसको पढ़ना है कम से कम चार पाँच बार आपको अच्छी तरह से। अब देखिए दोस्तों बच्चे गलती क्या करते हैं कि जैसे आपको हिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट किया तो पहले हिस्ट्री को खत्म करते हैं, ऐसे आपको नहीं करना है। डेली आपको एक ही दो दो पेज आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं कि दो पेज आपने हिस्ट्री पढ़ लिए, दो पेज ज्योग्राफी पढ़ लिए, ठीक है, दो आपने पॉलिटी पढ़ लिए। इससे दोस्तों क्या होगा, इससे आप बोर नहीं होगे कम से कम, ठीक है। ये पढ़ना है आपको। अब यहाँ पर बात आती है कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर कहाँ से पढ़ना है आपको? तो दोस्तों या तो आप मार्केट से अरिहंत की बुक आती है पतली सी, उसको खरीद सकते हो। अगर इसको नहीं पढ़ना चाहते हो तो एक बुक आती है आपकी लूसेंट की, कंप्यूटर की, ठीक है। इन दोनों में जो आपकी इच्छा हो उस बुक को आप पढ़ सकते हो। दोनों नहीं पढ़नी, केवल एक पढ़नी है आपको, दोनों पतली सी बुक आपकी आती हैं, ठीक है। इतना हो कंप्यूटर के लिए। अब दोस्तों जब आप इतना कर दो तो साथ में आपको एक काम और करना है कि जो भी आपके सी बी टी वन पेपर हुए हैं, ठीक है, एन टी पी सी के, वो सारे क्वेश्चन पेपर आपको सॉल्व करने करने हैं। तो अगर दोस्तों आपने इतना काम कर लिया तो दोस्तों आपको यकीन मानिए कहीं से कोई भी कोचिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप साठ दिन में अच्छे से अपनी तैयारी कर लोगे। और उसका जो भी आपको समय मिलेगा वो उसमें उस समय को आप लगाना रिवीजन करने में, रिवीजन में, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कितने घंटे पढ़ाई करनी है आपको, टाइम टेबल। तो दोस्तों अगर बात करूं मैं आपको, पहले दोस्तों बात करते हैं आपको मैथ के लिए। देखिए दोस्तों एक, एक चीज़ जानता हूं मैं, अगर आप मैथ रीजनिंग में ज़्यादा कमजोर तो आपको नहीं हो, कम से कम आप एवरेज होगे। अगर दोस्तों आप मैथ और रीजनिंग कमजोर होगे तो आपने सी बी टी वन में आपको क्वालिफाई नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो इसमें मैथ रीजनिंग की बात करें तो आपको दो दो घंटे पढ़ना दोनों चीज़ें डेली, टू आवर मैथ और टू आवर आपको रीजनिंग। यहाँ दोस्तों क्या करना, जो जिस चैप्टर को आप पढ़ने बैठो, पहले जब जो चैप्टर आप, जैसे आपने प्रॉफिट लॉस पढ़ना स्टार्ट किया, जब दोस्तों प्रॉफिट लॉस आपको कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप, आप अपना अगला चैप्टर पढ़ना स्टार्ट करें, चाहे आपको दो दिन में हो चाहे चार दिन में हो, ठीक है। इतना काम आपको करना है। फिर दोस्तों आपका आता है लूसेंट जी के, ठीक है। फिर दोस्तों आपका कंप्यूटर और साथ में करंट अफेयर। तो दोस्तों कंप्यूटर करंट अफेयर मिला के दो, दोस्तों डेली पढ़ना आपको एक घंटा। अगर एक घंटा पढ़ लोगे आप दो महीने तो आपका पूरा करंट अफेयर तैयार हो जाएगा बारह पंद्रह महीने का लगभग, ठीक है। और एग्जाम टाइम में थोड़ा टाइम आप बढ़ा सकते हो एग्जाम से पंद्रह बीस दिन पहले। और लूसेंट जी की बात करें दोस्तों, ये आपको पढ़नी है दो घंटे डेली, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको लगभग सात घंटे की स्टडी होगी। अब देखिए दोस्तों इतना साठ घंटे पढ़ने के बाद साथ में आपको एक काम और करना है डेली, जो मैं बताया आपको सी बी टी वन जो आपके पेपर हुए हैं उसका आपको एक टेस्ट लगाना है डेली, ठीक है। यानी पता होगा आपको नब्बे मिनट का समय मिलता है आपको एग्जाम में, ठीक है। उसमें दोस्तों आपके सौ क्वेश्चन पूछे गए थे आपको सी बी टी वन में, तो दोस्तों ये सौ क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं मैथ, रीजनिंग और आपका जी एस मिला के डेली। तो यानी सात घंटे आपके यहाँ हो गए और लगभग दो घंटे आप यहाँ मान लो मैक्सिमम, तो यानी कि लगभग आपको आठ से नौ घंटे की आपको स्टडी करनी है। अगर दोस्तों आपने इतने घंटे पढ़ाई कर ली तो आप आराम से दो महीने पूरा सिलेबस अपना कंप्लीट कर लोगे। लेकिन दोस्तों साथ ही क्या करना है, ये जो पढ़ाई करनी है दोस्तों आपको छः दिन करनी है हफ्ते में, छः दिन, मंडे से सैटरडे। और संडे दोस्तों क्या करना है आपको, संडे में एक काम दोस्तों करना है कि आप, आप कोई भी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो, टेस्ट सीरीज, ठीक है। और दोस्तों हर संडे को आप एक टेस्ट सीरीज आपको सॉल्व करनी है, क्योंकि पता होगा आपका पेपर ऑनलाइन होगा तो उससे एक आपको आइडिया लग जाएगा कि आपको एग्जाम में कितने घंटे में आप क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन आप कर पाओगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ बच्चे गलती क्या करते हैं, जो आप टेस्ट से ज्वाइन करते हैं, बच्चे गलती क्या करते हैं, जैसे लगातार सात दिन आपका टेस्ट दे देते हैं, लगातार सात आठ दिन, तो उसमें क्या होता है, जैसे उन्होंने आज अपना टेस्ट दिया तो आज उनके सत्तर नंबर बनने मान लो एक सौ बीस में से, कल टेस्ट देंगे तो उनके बेहतर हो जाएंगे, परसों देंगे पचहत्तर हो जाएंगे, फिर देंगे अगले दिन तो आपके चौहत्तर हो जाएंगे। तो इस तरह दोस्तों जो आपके क्वेश्चन होते हैं बढ़ते नहीं। क्यों नहीं बढ़ते कि आप डेली देते हो, ठीक है। जैसे हफ्ते में अगर आप एक दिन दोगे संडे में सैटरडे में, तो उसके बाद दोस्तों आप पूरा एनालिसिस करिए कि आपको कहाँ आपकी कमी रह गई, तो उससे अगले हफ्ते आप दोगे तो कम से कम ये मान चलो कम से कम आपके दस क्वेश्चन उसमें बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको टेस्ट देनी है और साथ ही संडे को जितना आपने पढ़ा है पूरे छः दिनों में उसका आपको रिवीजन करना है, ठीक है। इतना काम दोस्तों आपको करना है। और दोस्तों अगर इसके अलावा अगर आपको मैथ रीजनिंग कहीं किसी चैप्टर में प्रॉब्लम हो रही है तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं कि उसके लिए मैं आपको वीडियो बना दूंगा अलग से, ठीक है, जिस भी चैप्टर में आपको प्रॉब्लम हो तो वहाँ पर जाके आप पढ़ सकते हो, ठीक है। इतना काम आपको करना है। और दोस्तों अगर इसके अलावा कोई और सवाल हो आपको तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। और साथ ही अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।